अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं नसीर और आप देख रहे हैं Android Urdu YouTube channel. दोस्तों मैं welcome करता हूं अपनी इस चैनल पे। और दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आपके पास लाइक टू स्टेप वेरिफिकेशन आपने लगाया है या आपने अपने फेसबुक में लाइक कोड जनरेटर का ऑप्शन जो है वो एनेबल किया है, तो दोस्तों कभी कभार ऐसे होता है कि आपके पास लाइक टू स्टेप वेरिफिकेशन जो होता है, जब भी आप अपनी आईडी जो है वो लॉगिन करने की कोशिश करते हैं तो वहां पे आप लोग को लाइक लॉगिन कोड का बताया जाता है। तो दोस्तों आप लोग के पास मोबाइल नंबर भी होते हैं, आप लोग के पास सब कुछ होता है, लेकिन दोस्तों आप फिर भी अपने अकाउंट को ओपन नहीं कर सकते। सो दोस्तों इस कंडीशन में आप लोग को क्या करना चाहिए, बेसिकली आप यहाँ पे ये एक स्क्रीनशॉट देख सकते हैं। ये अभी मैं आप लोग को बताता हूँ कि ये अकाउंट मैंने कैसे लिया और दोस्तों इनका प्रॉपरली तरीका क्या है। सो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखें। और यहाँ पे दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप चैनल पर नए हैं, आप पहली बार लाइक इस चैनल की वीडियो देख रहे हैं तो काइंडली नीचे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पे मैं आप सभी दोस्तों के लिए मोबाइल एंड टेक्नोलॉजी के रिलेटेड डेली वाइज अच्छे अच्छे टिप्स एंड ट्रिक्स लाता रहता हूं। सो दोस्तों अगर आप न्यू हैं तो काइंडली चैनल भी सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि डेली बेसिस पे मैं फेसबुक के टिप्स एंड ट्रिक्स लाइक आप सभी दोस्तों को देता रहता हूं। सो चलो दोस्तों मैं आप लोगों को लेकर जाता हूं अपने मोबाइल पे और आप लोग को बेसिकली वो तरीका बताता हूं कि असल में हमने ये अपील जो है ये कैसे करनी होती है और आप लोगों ने कैसे करना है। सो चलो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं।
सो यहाँ भी दोस्तों मैं आप लोग बता दूं कि अगर आपके पास लाइक एक फेसबुक अकाउंट है और आप उनका लाइक उनकी कोड सिक्योरिटी आपके मोबाइल पे लग गई है, तो इस पे ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बनाई थी। और दोस्तों कभी कभार ऐसे होता है कि आपके मोबाइल नंबर को कोड जो है वो नहीं आ रहे होते, कभी कभार आपके मोबाइल पे जो कोड भेजता है वो काम नहीं करते, या कभी कभार आपके मोबाइल में लाइक वो एक कोड जनरेटर का ऑप्शन होता है जो कि बेसिकली इससे पहले मेरे चैनल पे एक वीडियो पड़ी है उसी में मैंने बनाई थी, वो आप लाइक ऑप्शन जो है वो आप ऑन कर लेते हैं। तो दोस्तों जब आपसे कोड मांगा जाता है, या तो आपके पास कोड होता नहीं है, आता नहीं है, और आपके पास वो अकाउंट नहीं होता जो कि आप ऑफिशियल ऐप से वो कोड जनरेटर का लाइक कोड लेके यहाँ पे पेस्ट कर सके। तो बेसिकली ये मेरे एक भाई है और आप यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं। और जिस तरह पहले मैंने आप लोग कहा कि अगर आपकी आईडी रियल है तो आप इजीली कुछ ही सेकंडों में लाइक कुछ स्टेप करके उनको एक अपील करना होता है और जैसे वो अपील आप कर लेंगे तो आपको आईडी मिल जाती है। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि मैं आप लोग को भरपूर गाइड करूंगा। और बेसिकली एंड पे आप लोग को एक मेल आ जाता है जो मेल आपकी फेसबुक आईडी में ऐड होता है और आप लोग को वहां पे ईजिली जो है लॉगिन आप कर सकते हैं। सो दोस्तों आप देख सकते हैं जैसे मैं लॉगिन पे क्लिक कर लेता हूं। दोस्तों लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे दोस्तों देखेंगे कि यहाँ पे लिखा हुआ है लाइक Login Code Required. तो दोस्तों अब इस केस में ये है कि इस बंदे के लाइक अकाउंट में फेसबुक का जो ऑफिशियल ऐप होता है, मेन ऐप जो होता है, उस पर एक लाइक एक सिक्योरिटी ऑप्शन होता है कोड जनरेटर का, ये उस बंदे से ऑन हुआ है। अब उसके बाद इसमें जो ऑफिशियल ऐप है वो भी अब जो है क्या है कि वो भी उनके पास नहीं है, वो भी इसने अनइंस्टॉल कर दिया है। तो अब ये मसला जो है अब ये कैसे सॉल्व होगा। उसके बाद दोस्तों मैं आप लोग बता दूं कि अगर आपके पास लाइक टू स्टेप का भी मसला आ रहा है तो दोस्तों उनके लिए भी यही तरीका है।
तो चलो मैं क्या कर लेता हूँ, मैं ओके कर लेता हूँ। दोस्तों आप लोगों ने बहुत ट्राई की होगी रीसेंड कोड रीसेंड कोड, लेकिन कोड आप लोग के पास फिर भी नहीं आया होगा। तो हम क्या करेंगे, हम हैविंग लाइक ये जो ऑप्शन है हम इन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप कोई भी लाइक ब्राउजर जो है वो चूज करें। तो चलो मैं क्रोम क्लिक कर लेता हूँ। तो दोस्तों ये एक ऑफिशियल एक फॉर्म है, ये आप लोग को फिल करना होता है। और सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना होता है, आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि आप लोग को यहाँ पे एक नाम देना होता है। बेसिकली जो फेसबुक अकाउंट में आपका रियल नेम है वो नाम आप यहाँ पे दर्ज करेंगे। तो इस लड़के से ये सारी मालूमात मैंने लाइक व्हाट्सएप पे ली थी। अगर मैं थोड़ा सा आप लोग को गाइड कर दूं तो आप यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं। तो चलो मैं इनका नेम जो है वो यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ। आप यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं। आप लोगों ने भी क्या करना है कि पहले खाने में आप लोगों ने इनका नेम जो है वो लिख लेना है। उसके बाद दोस्तों आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने यहाँ पे लाइक मोबाइल नेटवर्क या सर्विस प्रोवाइडर जो है वो यहाँ पे लाइक आप यहाँ पे क्या करेंगे, आप यहाँ पे नंबर भी ऐड करें, बेहतर ये होगा। चलो मैं यहाँ पे नंबर जो है वो भी ऐड कर लेता हूँ और उसके बाद ये जिस भी कंपनी का होगा वो कंपनी भी लाइक स्लैश डाल के जिस तरह मैं कर रहा हूँ यहाँ पे कॉपी करके आप यहाँ पे ये नंबर है, उसके बाद मैंने यहाँ पे स्लैश किया और बेसिकली ये जो नंबर था ये इसने कन्वर्ट किया था जोंग में। आप यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं बेसिकली ये है एक मोबिलिंक का नंबर, लेकिन उसने नेट नेटवर्क जो है वो चेंज किया था। उसके बाद यहाँ पे वो आपसे कुछ पूछ रहे हैं। यहाँ पे लाइट जो है मेरे पास थोड़ा सा कम है तो मोबाइल जो है बार बार जो है ब्लर हो रहा है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पे बता दूँ कि यहाँ पे आप लोग को कुछ सवालात जो है फेसबुक आपसे करता है, तो आप लोग बेहतर ये होगा कि आप लोग अदर पे ही क्लिक कर ले, जान छुड़ाएं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप अपना रीज़न लिखेंगे कि मुझे कोड नहीं आ रहा, क्या नहीं आ रहा, जो भी नहीं आ रहा। तो चलो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ हेलो सर, मैं जल्दी जल्दी लिख लेता हूँ, hello sir I have not receive code and I have not like I have not official app for generate new code. आप यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं ये मैंने कुछ लिखा, आप इजीली जो है इस तरह लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे चूज पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, मैं यहाँ पे उसकी आईडी जो है वो ले लेता हूँ, क्योंकि असल में आप दोस्तों देख सकते हैं कि ये असल में एक तुर्की की आ, ये आईडी थी। तो मैं क्या कर लेता हूँ कि मैं ये आईडी कार्ड उसने मुझे सेंड किया था, तो मैं यहाँ से उसका आईडी कार्ड भी ले लेता हूँ।
गैलरी में जाता हूँ। गैलरी में जाने के बाद आप यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि मैं ये इसका आईडी कार्ड है, आप यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं ये मैच हो गया, ये आप दोस्तों देख सकते हैं। उसके बाद मैं क्या करूँगा, मैं सेंड करूँगा। तो दोस्तों जैसे आप सेंड करेंगे तो ये जो मेल है ना, मेल आपके मेल जिस पे बना हुआ है, जो मैंने मेल दिया पहले पहले, उस पर जैसे मैं सेंड करूँगा आप दोस्तों यहाँ पे देखेंगे और ये आप दोस्तों देख सकते हैं कि ये रिक्वेस्ट जो है ये जैसे पूरी हो जाती है। तो असल में पता है क्या है, ये फिर आपको एक मेल करता है फेसबुक, जब आपकी ये सारी चीज़ें वो वेरीफाई कर लेते हैं कि वाकई अकाउंट इसका है, इसका आईडी कार्ड भी हमारे पास आ गया। तो उसके बाद वो एक लिंक आपको देता है आपको मेल में, और मेल में आप यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पे could not process your request, we could not process your request, please try again later. अच्छा, यहाँ पे अब कुछ मसला है। तो दोस्तों ये तरीका था, और अगर आप ऐसा करते हैं तो आप इजीली जो है अपने अकाउंटों को ऐसे रिकवर कर सकते हैं। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी। यहाँ पे ये पता नहीं कुछ मसला आ गया नेटवर्क में, कोई भी रीज़न हो सकता है, लेकिन दोस्तों तरीका ये है और जैसे आप कर लेते हैं तो चौबीस घंटों में आपको मेल आ जाता है फेसबुक की तरफ से, और आप इजीली जो है अपनी आईडी जो है ले सकते हैं।